अपने घर के वातावरण को कौन प्रदूषित करना चाहेगा? लेकिन अपने घर यानी पृथ्वी के environment को मनुष्य लगातार pollute कर रहा है। तो हमारी अर्थ के वातावरण के संरक्षण के बारे में जागरूकता लाने के लिए हर साल पूरी दुनिया में 22 April को Earth Day या International Mother Earth Day यानी पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। किसी भी समस्या के हल के बारे में एक प्रकार के सुझाव तो बाकी सारे स्रोत देते हैं और एक हल अंतिम ईश्वरीय ग्रंथ कुरान देता है। दोनों में मूलभूत अंतर यह है कि बाकी निर्देश जो दिए जाते हैं उन्हें ना मानने पर अधिक से अधिक इस संसार में न्यायिक प्रक्रिया के बाद सजा का प्रावधान होता है, परंतु इस्लाम धर्म के द्वारा प्रस्तुत किए गए मार्गदर्शन की दो निराली विशेषताएं हैं। पहली, ये ब्रह्मांड के रचयिता की ओर से दिए गए हैं, इसलिए हर दृष्टिकोण से अपने आप में परफेक्ट हैं। दूसरी, ना मानने पर संसार में तो न्यायिक प्रक्रिया के बाद सजा का प्रावधान है ही, साथ ही मरने के बाद के जीवन में सदा के लिए नरक की आग में जलाए जाने के दंड की चेतावनी भी दी गई है। इस समस्या के संबंध में कुरान में बताया गया, लोगों में कोई तो ऐसा है कि इस सांसारिक जीवन के विषय में उसकी बातें तुम्हें बहुत भाती हैं। उस खोट के बावजूद जो उसके दिल में छिपा होता है, वह कहता है कि ईश्वर की सौगंध मैं आपसे सच कहता हूँ, और अपनी बात को मनवाने में वो बड़ा ही हठधर्म होता है। और जब वो अपने कार्य क्षेत्र में लौटता है तो धरती में इसलिए दौड़ धूप करता है कि इसमें असंतुलन पैदा करे और वनस्पति जगत और जंतु जगत को तबाह करे, जबकि अल्लाह इम्बैलेंस को पसंद नहीं करता। और जब उससे कहा जाता है कि ईश्वर से डर, तो अहंकार उसे और अधिक इस पाप पर जमा देता है। अतः उसके लिए तो नरक ही काफी है और वो बहुत ही बुरी जगह है। यानी इकोसिस्टम को डिसबैलेंस करने से साफ तौर से रोका गया है। तो ये थी उपरोक्त विषय से संबंधित कुरान ग्रंथ की शिक्षा। जल्द मिलते हैं कुछ और विषयों पर इस्लाम धर्म के मार्गदर्शन से संबंधित जानकारी के साथ। अभी दें अनुमति। धन्यवाद।